आप आपके system को secure करना चाहते हैं बीना antivirus install किये हुए आपके system को fully scan करना चाहते हैं तो आप simple एक command type कीजिए MRT command है जो आपको यहाँ पे दिखाए देगा अगर आप उसे click करेंगे click करने के बाद एक pop-up window आजाएगा यहाँ पे आप इस तरह से yes पे click करेंगे yes पे click करने के बाद फिर से एक window show कराएगा जो यहाँ पे लिखा होगा welcome the microsoft windows malicious software removal tools यहाँ पे next button पे click करेंगे तो quick scan, full scan, customize scan देगा यहाँ पे full scan करेंगे तो entire system को पुरा scan करेगा इसके लिए कई घंडों का time लग सकता है customize scan करेंगे तो particular folder paint review या particular drive को scan कर सकते हैं यहाँ पे click scan करेंगे और यहाँ पे next बोलेंगे तो उतना ही scan करेगा यहाँ पे आप देख पा रहा हैंगे file scan इस fast process में हो रहा है और last में अगर आप देखेंगे मैं इसे cancel करता हूं प्लास में अगर आप देखेंगे तो इस तरह का एक screen आएगा जहां पे आपको result दिखाएगा वो कि इसने कितने file scan किये हैं और कितने file infected है तो आभी no infected files है उसके अलावा आप system की tools देखना चाहते है कि इसी को protect करना चाहते है तो यह इस तरह का screen दिखाएगा और यहाँ पे आप for home की लिए check करना चाहते है तो यह system के बारे में दिखाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके लिए कई सारे tools and tips वो दे रखा है तो check out windows security अगर यहाँ पे click करते है तो windows security से related कई सारे information नहीं show करेगा open windows security setting यहाँ पे अगर आप click करते है तो आपके system का जो setting है security से related वो आजाएगा open windows security तो यहाँ पे अगर आप यह सारे green होने चाहिए actually यहाँ पे कुछ problems है तो यह दिखाएगा कि इसे update करना चाहिए मैं इसे click करता हूँ तो यहाँ पे दिखाएगा install and update तो यहाँ पे quickkill antivirus pro protection is out of date दिखा रहा है तो यहाँ पे इसे update कर सकते हैं लेकिन बीना antivirus के भी आप system को scan कर सकते हूँ मैंने आपको दिखाया है तो इस तरह से आप आपके system को security और security scan कर सकते हैं तो मिलते हैं ऐसे ही tricks लेके next video में thank you